नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। बिहार की चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाला है। एक विधानसभा सीट रुपौली विधानसभा सीट, इस पर उपचुनाव हुआ और शंकर सिंह यादव यहां से चुनाव जीत जाते हैं, निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरते हैं, बाद में जेडीयू पार्टी को अपना समर्थन दे देते हैं। और यहीं से उतरी थी बीमा भारती और यहीं से उतरे थे जेडीयू पार्टी के प्रत्याशी, लेकिन दोनों को हार का सामना करना पड़ता है। कलाधार मंडल, दूसरी तरफ बीमा भारती, ये दो चेहरे जो रुपौली से जीत नहीं पाए। लेकिन बिहार की चार और विधानसभा सीटें हैं जिसमें इमामगढ़, रामगढ़ और बेलागंज और तरारी विधानसभा सीटें हैं, जिसमें से रामगढ़ और बेलागंज की बात कर ली जाए तो ये आरजेडी के खाते में आती है, तरारी वामपंथियों के खाते में आती है, इमामगढ़ हम पार्टी के खाते में आती है। ऐसे में जहां इन चार सीटों पर उपचुनाव है तो चार सीटों के उपचुनावों से पहले राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के जरिए तैयारियां तेज कर ली गई हैं। लालू प्रसाद यादव के जरिए अब निर्दलीय लोकसभा चुनाव में उतरी हिना शहाब जब सिवान से नहीं जीत पाती हैं, तभी लालू प्रसाद यादव विधानसभा चुनाव से पहले, उपचुनाव से पहले हिना शहाब से मुलाकात करते हुए नजर आते हैं। और इन्हीं तस्वीरों के आधार पर यह कहा जा रहा है कि रामगढ़ वो विधानसभा सीट हो सकती है जिस पर उपचुनाव होगा और हो सकता है कि राजद के टिकट से हिना शहाब यहां से चुनाव लड़ती हुई नजर आए, क्योंकि विधानसभा चुनाव हो, लोकसभा चुनाव हो, हिना शहाब को कहीं भी जीत हासिल नहीं हुई है। वहीं दूसरी तरफ बात करें अभी जेडीयू पार्टी की तरफ से या भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कोई भी विचार विमर्श नहीं हो रहा है, लेकिन जन सुराज अभियान के मुखिया प्रशांत किशोर की चर्चाएं तेज हो चुकी हैं कि वो भी रामगढ़ से चुनाव लड़ना चाहते हैं। अब एक तरफ प्रशांत किशोर, दूसरी तरफ हिना शहाब, क्या मुकाबला कड़ा होता हुआ नजर आएगा? क्या लगता है आपको, अगर यही दो चेहरे चुनाव लड़ते हैं जीत किसकी होगी? क्या है आपकी राय इस मुद्दे को लेकर? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।